फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ CPA marketing की एक Secret Strategy शेयर करने वाला हूं जो बड़े-बड़े एफिलिएट मार्केटर्स यूज करते हैं अपनी CPA marketing के लिए। दोस्तों, इस Secret Strategy को सीखने से पहले हमें थोड़ा सा CPA marketing के बारे में पता होना चाहिए। तो दोस्तों, CPA marketing same affiliate marketing की तरह ही होती है। एफिलिएट मार्केटिंग में हम क्या करते हैं, एक एफिलिएट प्रोग्राम को ज्वाइन करते हैं, वहां पर अपना एफिलिएट लिंक जनरेट करते हैं, फिर उस एफिलिएट लिंक को हम प्रमोट करते हैं। प्रमोट करने के बाद जब कोई व्यक्ति उस, उस एफिलिएट लिंक के ऊपर क्लिक करता है और वहां से प्रोडक्ट को परचेज करता है, तब हमें वहां से कमीशन मिलता है। CPA marketing के अंदर भी सेम इसी प्रकार होता है। हमें क्या करना होता है, यहाँ पर एक एफिलिएट प्रोग्राम को ज्वाइन करना होता है, देन उसके बाद अपना लिंक क्रिएट करना होता है। लिंक क्रिएट करने के बाद जब कोई व्यक्ति उस लिंक के ऊपर क्लिक करता है और वहां पर छोटी-छोटी टास्क करता है, छोटी-छोटी टास्क का मतलब क्या है, लाइक वहां पर साइन अप करता है, लीड जनरेट करता है, ऐप इंस्टॉल्स करता है, या फिर वहां पर सर्वेस को कंप्लीट करता है, तो हमें क्या मिलता है, कमीशंस मिलते हैं। अब एफिलिएट मार्केटिंग और CPA marketing में मेन डिफरेंस क्या है? एफिलिएट मार्केटिंग के अंदर हमें सेल करवानी होती है, जिसके बदले में हमें अच्छा खासा कमीशन मिल जाता है। CPA marketing में क्या होता है, हमें ओनली छोटी-छोटी टास्क कंप्लीट करनी होती है, जिसके बेसिस पे हमें उसी हिसाब से एक डॉलर, दो डॉलर, पांच डॉलर, सात डॉलर का कमीशन मिल जाता है। तो फ्रेंड्स, अब क्वेश्चन आता है कि CPA marketing और एफिलिएट मार्केटिंग में मेन डिफरेंस क्या है। तो गाइस, अगर आप एफिलिएट मार्केटिंग करते हैं तो एफिलिएट मार्केटिंग के अंदर आपको सेल करवानी होती है और सेल करवाने के लिए आपको कंसिस्टेंसी, पेशेंस और एफर्ट्स बहुत ज्यादा लगाने होते हैं, उसके बाद ही आपको सेल मिलती है। परंतु अगर जब आपको सेल मिलती है तो उसका कमीशन काफी हाई होता है, इससे हमें सेटिस्फेक्शन मिल जाता है। परंतु CPA marketing के अंदर क्या होता है, वो बिल्कुल अलग ही होता है। CPA marketing में हमें क्या करना होता है, कुछ एक्शंस कंप्लीट करवाने होते हैं। एक्शंस आप कैसा ना कैसे करके कंप्लीट करवा लेते हैं, जिसके हमें छोटे-छोटे कमीशंस मिलते हैं। तो इसका मतलब क्या हो गया, CPA marketing के अंदर हमें कम कंसिस्टेंसी रखनी होती है और कम एफर्ट्स लगाने होते हैं, परंतु इसका कमीशन एफिलिएट मार्केटिंग की तुलना में काफी कम होता है। बस यही इसका एक छोटा सा ड्रॉबैक है। परंतु अगर, अगर आप CPA marketing के अंदर कंसिस्टेंसी बना के रखते हैं तो आप इससे भी अच्छा खासा कमीशन कमा सकते हैं। सो फ्रेंड्स, अब आपको समझ में आ चुका होगा CPA marketing और एफिलिएट मार्केटिंग के बीच में क्या अंतर है। अब मैं आपके साथ अपनी Secret Strategy शेयर करने वाला हूं, जिसके माध्यम से आप शॉर्ट टर्म में अच्छे खासे पैसे कमा सकते हैं। तो दोस्तों, इस स्ट्रेटजी के लिए आपके पास दो चीजों का होना बहुत ज्यादा जरूरी है। पहला, आपके पास एक सीपीए का प्रोग्राम होना चाहिए। दूसरा, आपके पास एक Facebook का अकाउंट होना चाहिए। अगर आपने अभी तक किसी सीपीए प्रोग्राम के अंदर ज्वाइन नहीं किया है तो आप cpalead या सीपीए ग्रिप के अंदर ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर ज्वाइन करना काफी आसान है और किसी भी प्रकार का अप्रूवल नहीं लेना पड़ता है। अगर आप cpalead में कैसे ज्वाइन करना है वह सीखना चाहते हैं तो उस केस में आपको क्या करना है, मेरे चैनल के ऊपर जाना है। यहाँ पर आपको सर्च के अंदर टाइप कर देना है cpalead। ओनली आपको क्या टाइप करना है, cpalead। आपके सामने ये वाली वीडियो आ जाएगी। आपको इस पूरी वीडियो को देख लेना है। यहाँ पर मैंने आपको कंप्लीट प्रोसेस बताया कि आप किस प्रकार से cpalead के अंदर अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं और आप यहाँ से अपना cpalead का अकाउंट क्रिएट कर लेना। जैसे आप अपना cpalead का अकाउंट क्रिएट कर लेना, देन उसके बाद आपको क्या करना है, अपने cpalead के अकाउंट के अंदर साइन इन करना है। तो मैं क्या करता हूँ, अपने cpalead के अकाउंट के अंदर साइन इन कर लेता हूँ। तो मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ cpalead, तो मेरा यहाँ पर डैशबोर्ड ओपन हो जाता है। डैशबोर्ड ओपन होने के बाद आपको किस प्रकार से अपने प्रोडक्ट को चूज करने हैं, अब मैं उसका आपको प्रोसेस बताता हूं ताकि आप आसानी से अपने प्रोडक्ट्स को यहाँ पर प्रमोट कर पाए।
तो उस केस में आपको क्या करना है, ऑफर्स के ऊपर क्लिक करना है। आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको अपने ऑफर्स को फिल्टर करना है, क्योंकि हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं, सर्वेस और ईमेल सबमिट को यहाँ पर प्रमोट करने वाले हैं, क्योंकि ये काफी आसान टास्क है और काफी आसानी से हो जाती है। तो इस केस में आपको क्या करना है, कंट्री के अंदर आपको चूज करना है यूनाइटेड स्टेट्स को ही। आपको यूनाइटेड स्टेट्स को क्यों चूज करना है, क्योंकि यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर हमें ज्यादा सर्वेज मिलते हैं। अगर आप यहाँ पर इंडिया चूज करते हैं तो आपको यहाँ पर बहुत कम सर्वे मिलेंगे और बहुत कम यहाँ पर ऑफर्स मिलेंगे। तो आपको यहाँ पर कौन सी कंट्री चूज करनी है, यूनाइटेड स्टेट्स। उसके बाद आपको क्या करना है, ऑफर टाइप के ऊपर आना है और यहाँ पर सेलेक्ट करना है ईमेल सबमिट्स एंड सर्वे। काफी आसान ऑफर होते हैं और यहाँ पर जो ऑफर होते हैं वो काफी आसानी से कन्वर्ट हो जाते हैं। तो इसलिए आपको यहाँ पर क्या चूज करना है, ईमेल सबमिट्स और सर्वे। और डिवाइसेस के अंदर आपको ऑल डिवाइस रखना है, एडवर्टाइजर के अंदर आपको ऑल एडवर्टाइजर रखना है। ठीक है, इतना काम आपने कर दिया। इतना काम करने के बाद आपको क्या करना है, थोड़ा सा नीचे आना है। तो यहाँ पर आपके सामने बहुत सारे ऑफर्स आ जाएंगे। अब आपको क्या करना है, किसी भी एक ऑफर को यहाँ पर चूज कर लेना है। जैसे मैं यहाँ, तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पर ऑफर चूज करता हूँ win thousand dollar PayPal gift card. अब मैंने ये वाला ऑफर क्यों चूज किया, तो गाइस इस ऑफर को चूज करने का सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि गिफ्ट कार्ड के लिए लोग खुद से ही पूछते हैं। मैं आपको अभी यहाँ पर एग्जांपल दिखाऊंगा, बहुत से लोग खुद से ही पूछ रहे हैं गिफ्ट कार्ड के लिए, आपको कैसे इसको प्रमोट करना है उसका मैं आपको प्रोसेस बताऊंगा। तो इसलिए यहाँ पर आपको क्या करना है, जब भी आप किसी भी सीपीए ऑफर को प्रमोट करें तो गिफ्ट कार्ड को प्रमोट करते हैं तो उसके अंदर कन्वर्जन होने के ज्यादा चांसेस मिलते हैं। अब यहाँ पर आपको कितना पे आउट मिलेगा, क्या आपको करवाना, सारा प्रोसेस मैं आपको बताता हूँ। तो गाइस अगर आप एक टास्क को कंप्लीट करवाते हैं तो आपको यहाँ पर कितना कमीशन मिलता है, वन पॉइंट सेवन फोर डॉलर। इसका मतलब क्या है, एक ऑफर कंप्लीट करने के आपको टू डॉलर तक यहाँ पर मिल सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर आपको कैसे इसको प्रमोट करना है मैं बताता हूँ। Share affiliate link to earn, यहाँ पर क्या आपका एफिलिएट लिंक मिलता है, इसको आप कॉपी कर लो जिसको आपको प्रमोट करना है। अब आपको क्या क्या टास्क करवानी है वो मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर साफ लिख रहा है, आप क्या कर सकते हैं, इस, इस प्रोग्राम को, आप इस वाले ऑफर को ओनली यूनाइटेड स्टेट्स के पीपल को ही प्रमोट कर सकते हैं। अगर यूनाइटेड स्टेट्स से ही आपकी टास्क कंप्लीट होती है तभी आपको यहाँ पर कमीशन मिलेगा। कोई अदर बंदा, अदर कंट्री का बंदा अगर आपके टास्क को कंप्लीट करता है तो आपको यहाँ पर कुछ नहीं मिलेगा। तो मतलब मुझे मुख्य लीड कहां से लेके आनी है, यूनाइटेड स्टेट्स से। ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। डिवाइसेस क्या है, ऑल डिवाइसेस। इसका मतलब क्या है, किसी भी प्रकार का डिवाइस हो, लैपटॉप हो, आईफोन हो, एंड्रॉइड फोन हो या छोटा फोन हो, कहीं से भी अगर साइन अप होता है या फिर आपका सर्वे कंप्लीट होता है तो आपको वहां पर कमीशन मिलेगा। यहां पर इन्होंने इस बात को क्लियर रखा है। तीसरा यहाँ पर क्या है, कन्वर्ट्स। कन्वर्ट्स का मतलब क्या है, साइन अप फॉर अकाउंट। इसका मतलब क्या है, आपको क्या टास्क कंप्लीट करवानी है, आपको यहाँ पर क्या करवाना है, साइन अप करवाना है। साइन अप का मतलब क्या है, आप अपना लिंक वहां पर शेयर करेंगे, कोई बंदा उस लिंक पर क्लिक करेगा तो उसके सामने एक फॉर्म आएगा, उस फॉर्म को भरेगा और आखिर में क्या कर देगा, उसके अंदर साइन अप कर देगा। जैसे वो बंदा वहां पर साइन अप करेगा तो उस केस में क्या होगा, आपको यहाँ पर कमीशन मिलेगा। अगर वो बंदा साइन अप नहीं कर, लिंक के ऊपर क्लिक कर दिया उसने, परंतु अगर उसने साइन अप नहीं किया तो आपको यहाँ पर कुछ नहीं मिलने वाला है। तो उस बंदे का साइन अप करना बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर वो यहाँ पर साइन अप करता तभी आपको क्या मिलेगा, यहाँ पर कमीशन मिलेगा। तो ये हो गया हमारा पूरा प्रोडक्ट, क्या हमारा प्रोडक्ट है, कहां पर हमें प्रमोट करना है, क्या मेरा एफिलिएट लिंक है, कैसे मुझे प्रमोट करना है, सारा मैंने आपको यहाँ पर बता दिया। अब किस तरीके से इसको प्रमोट करना है उसका प्रोसेस मैं आपको बताने वाला हूं।
फ्रेंड्स, अपने ऑफर को प्रमोट करने के लिए हम यहाँ पर यूज करने वाले हैं Facebook का। एंड गाइस, Facebook एक बहुत ही पावरफुल टूल है। अगर आप इसका दिमाग से यूज करते हैं ना तो आप यहाँ से बहुत सारे कन्वर्जन्स करवा सकते हैं। अब मैं आपको अपनी तीन स्ट्रैटेजी बताने वाला हूँ जिसका मैं लॉन्ग टाइम से यूज कर रहा हूँ और उससे मुझे काफी ज्यादा बेनिफिट हो रहा है। आपको ये तीनों स्ट्रैटेजी ध्यान से समझनी है, पूरा प्रोसेस समझना है, तभी आपको यहाँ से कन्वर्जन होना स्टार्ट होगा। तो स्ट्रैटेजी नंबर वन के अंदर हम क्या करने वाले हैं, गिफ्ट कार्ड से रिलेटेड ग्रुप्स को ज्वाइन करेंगे। तो आपको क्या करना है, अपना Facebook अकाउंट ओपन करना है, वहां पर ग्रुप को टाइप करना है और ग्रुप के सर्च में आपको टाइप कर देना है गिफ्ट कार्ड। तो आपके सामने क्या होंगे, बहुत सारे ग्रुप्स आ जाएंगे जिसके अंदर क्या है, ओनली गिफ्ट कार्ड को प्रमोट किया जा रहा है, सेल किया जा रहा है या परचेज किया जा रहा है। आपको क्या करना है, इन वाले ग्रुप्स को आपको यहाँ पर ज्वाइन कर लेना है। तो मैं यहाँ पर क्या करने वाला हूँ, इन सारे ग्रुप्स को यहाँ पर ओपन करने वाला हूँ और एक एक करके सारे ग्रुप्स को यहाँ पर ज्वाइन कर लूंगा। जैसे कि मैंने यहाँ पर गूगल प्ले गिफ्ट कार्ड इसको ज्वाइन कर रखा है। अब मैं यहाँ पर आपको दिखाने वाला हूँ लोग किस तरीके से ग्रुप गिफ्ट कार्ड के लिए आस्क करते हैं और किस प्रकार से अपने गिफ्ट कार्ड को यहाँ पर सेल करते हैं और आपको भी किस प्रकार से यहाँ पर अपने गिफ्ट कार्ड के ऊपर साइन अप करवाना है। ठीक है, ध्यान से समझना है इस प्रोसेस को। तो हम थोड़ा सा नीचे चलते हैं तो आपको यहाँ पर साफ नजर आ रहा होगा कि यहाँ पर एक बंदे ने मैसेज किया हुआ है कि मेरे पास दो सौ डॉलर का गिफ्ट कार्ड है, जिस बंदे को चाहिए वो मुझे इनबॉक्स करे। ठीक है, तो आप देख सकते हैं इस बंदे के यहाँ पर 57 कमेंट्स आ चुके हैं। इसका मतलब कि सत्तावन लोगों ने इसको कमेंट किया है और बहुत से लोगों ने इसको डीएम भी किया होगा। तो कितना अच्छा एंगेजमेंट है इसके ऊपर, जबकि यहाँ पर ये बंदा दो सौ डॉलर का गिफ्ट कार्ड बेच रहा है और आप तो यहाँ पर गिफ्ट कार्ड फ्री में देंगे, तो कितना ज्यादा आपको यहाँ पर बेनिफिट होने वाला है। ठीक है, दूसरा यहाँ पर मैं आपको एक एग्जाम्पल दिखाता हूँ। दूसरा हम थोड़ा सा नीचे चलते हैं तो यहाँ पर एक बंदा आस्क कर रहा है, देखो यहाँ पर एक बंदा आस्क कर रहा है Google Google play gift card का। बंदे ने यहाँ पर मैसेज किया है, जिस बंदे के पास गूगल प्ले का गिफ्ट कार्ड है वो मुझे इनबॉक्स करे, मुझे ये वाला गिफ्ट कार्ड खरीदना उससे। तो इस प्रकार से भी आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर अपने गिफ्ट कार्ड को प्रमोट कर सकते हैं। प्रमोट कैसे करना है उसका मैं आपको यहाँ पर प्रोसेस बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर आप इंगेजमेंट देख सकते हैं, इस बंदे के ऊपर भी तिहत्तर कमेंट्स आए हैं। तो आपको क्या करना है, दो बात के ऊपर ध्यान रखना है। एक तो आपको रेगुलर यहाँ पर कंटेंट को पब्लिश करना है और दूसरा आपको इसी टाइप के मैसेजेस के ऊपर ध्यान रखना है। जो भी बंदा गिफ्ट कार्ड के बारे में मांगे, आपको क्या चेक करना है, पहले उसकी प्रोफाइल चेक करनी है, कहाँ का बंदा है। अगर यूनाइटेड स्टेट्स का बंदा है तो आप क्या कर सकते हैं, उसको अपना गिफ्ट कार्ड वहां पर सेंड कर सकते हैं। अगर यूनाइटेड स्टेट्स का बंदा नहीं है तो आप उसको स्किप कर दें, ये भी आपको बात ध्यान रखना है। अब कैसे आपको यहाँ पर अपना कंटेंट क्रिएट करना है मैं आपको बताता हूँ। तो गाइस आपको क्या करना है, इसकी तरह कंटेंट यहाँ पर क्रिएट नहीं करना है। इसने क्या करना, सिंपल यहाँ पर एक मैसेज टाइप कर दिया, आपको ऐसे कंटेंट क्रिएट नहीं करना है। सो फ्रेंड्स अब आपको क्या करना है, कैनवा के ऊपर जाना है, एक छोटा सा टेम्पलेट बना लेना है। अब मैंने यहाँ पर एक टेम्पलेट बना रखा है, मैं आपको शेयर करके दिखाता हूँ आपको कैसे शेयर करना है। तो मैं यहाँ पर क्या कर दूंगा, यहाँ पर चला जाऊंगा और फोटो और वीडियो के ऊपर क्लिक कर दूंगा एंड then उसके बाद हम क्या करेंगे, ये वाला मेरा टेम्पलेट है, इसको मैंने यहाँ पर चूज कर लिया है, ओपन कर देते हैं और यहाँ पर हैशटैग लगा देते हैं पेपैल, क्योंकि हमारा क्या है पेपैल का गिफ्ट कार्ड है। तो मैं यहाँ पर क्या लगा दूंगा, पेपैल। ठीक है, इतना करने के बाद मैं क्या कर दूंगा, उसे पोस्ट कर दूंगा। तो मैंने क्या करा, सिंपल से यहाँ पर टेम्पलेट बना लिया और टेम्पलेट को मैंने यहाँ पर क्या कर दिया, पोस्ट कर दिया। आपको भी क्या करना है, ये वाला प्रोसेस करना है। अब यहाँ पर क्या होगा, जिस भी बंदे को जरूरत होगी वो क्या करेगा, यहाँ पर आपको कमेंट कर देगा या आपको डायरेक्ट डीएम कर देगा। इतना सिंपल सा प्रोसेस करना है। जो भी यहाँ पर आपका रिलेवेंट बंदा होगा वो क्या करेगा, इस वाले मैसेज को पढ़ेगा। पढ़ने के बाद अगर उसको लगता है उसे पेपैल का थाउजेंड डॉलर का गिफ्ट कार्ड चाहिए तो वो क्या करेगा, आपको डीएम करेगा या आपको कमेंट कर देगा। अब यहाँ पर भी आपको एक चीज के ऊपर ध्यान देना है, आपको क्या ध्यान देना है, जब भी बंदा आपके आपका जो सेक्शन है उसमें कमेंट करे, आपको डीएम करे, तो पहले आपको उसकी प्रोफाइल चेक जरूर करनी है। अगर वो यूनाइटेड स्टेट्स का बंदा है तो आप उसको रिप्लाई करना, अगर नहीं है तो आप उसको स्किप कर देना, क्योंकि यहाँ पर टाइम वेस्ट होगा। तो इस बात के ऊपर आपको विशेष रूप से ध्यान देना है। तो ये होगा हमारा पहला मेथड, आपको किस तरीके से यहाँ पर अपना जो गिफ्ट कार्ड है उसको प्रमोट करना है। सो फ्रेंड्स, मेथड नंबर टू क्या है? मेथड नंबर वन से बिल्कुल ही अलग है। इस मेथड में हम क्या करेंगे, जितना हो सके उतने ग्रुप्स को ज्वाइन कर लेंगे, देन उसके बाद लेटेस्ट जो पोस्ट है उनको हम एनालाइज करेंगे। ठीक है, जैसे मैं क्या करता हूँ, ये वाली पोस्ट को एनालाइज करता हूँ। तो इस पोस्ट के अंदर क्या हो रहा है, बारह लाइक्स हो रहे हैं, सत्तावन कमेंट्स हो रहे हैं। अब मुझे क्या करना है, जितने भी कमेंट्स हैं उन सभी प्रोफाइल को चेक करना है, जितने भी लाइक्स हैं उन सभी प्रोफाइल को चेक करना है और ये देखना है जिस टारगेट कंट्री को मैं फोकस कर रहा हूँ उस टारगेट कंट्री से रिलेटेड यहाँ पर पर्सन है। अगर इस टारगेट कंट्री से रिलेटेड यहाँ पर पर्सन है तो आप क्या कर सकते हैं, उनको डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं। जैसे कि मैं इसके ऊपर हावर करता हूँ तो यहाँ पर आपको मैसेज का ऑप्शन नजर आता है। आपको क्या करना है, उसको डायरेक्ट मैसेज करना है और मैसेज के अंदर आपको एक अच्छा सा कंटेंट लिखना है। आपको कंटेंट क्या लिखना है, I have a PayPal gift card. अगर आप इंटरेस्टेड है इस पेपल गिफ्ट कार्ड के अंदर तो आपको एक छोटी सी टास्क कंप्लीट करनी होगी। आपको एक सर्वे या साइन अप फॉर्म कंप्लीट करना है। जैसे आप सर्वे या साइन अप फॉर्म कंप्लीट करते हैं तो पेपल का गिफ्ट कार्ड आपको मिल जाएगा और नीचे आपको अपना एफिलिएट लिंक दे देना है। जो भी बंदा इंटरेस्टेड होगा वो क्या करेगा, आपके लिंक पे क्लिक करेगा और हंड्रेड परसेंट क्या करेगा, उस सर्वे को कंप्लीट कर देगा। आपको ऐसे करना है। आपको क्या करना है, कम से कम एक घंटे के अंदर बीस मैसेजेस करने हैं, थोड़ी मेहनत करनी है, यहाँ पर बंदों को ढूंढना है और उनको मैसेजेस करना है। बस इतना ही आपको एक घंटे के अंदर करना है और दिन में करीब आप अस्सी से सौ मैसेज कर दे काफी रहेगा। अगर दिन में आपको दस भी कन्वर्जेंस आ जाते तो आपको काफी अच्छा बेनिफिट हो सकता है। तो ये तो फ्रेंड्स, इसके अंदर भी एक दूसरा मेथड आता है। अगर सपोज करो आपको पहले वाले मेथड से आपकी टारगेट ऑडियंस नहीं मिल रही है तो उस केस में आपको क्या करना है, पीपल के ऊपर क्लिक कर देना है। पीपल के अंदर क्या होता है, जितने भी ग्रुप्स के अंदर बंदे होते हैं उन सबकी लिस्ट आ जाती है। आपको क्या करना है, यहाँ पर थोड़ा सा नीचे जाना है और यहाँ पर आपको सारे ग्रुप के मेंबर दिख जाएंगे। अब आपको क्या करना है, सभी ग्रुप मेंबर को एनालाइज करना है। थोड़ा मेहनत तो लगेगा भाई, अगर आप मेहनत नहीं करना चाहते हो तो आप कुछ नहीं कर सकते हो। आपको थोड़ा मेहनत करना है। जैसे यहाँ पर एक बंदा मुझे यहाँ पर मिल चुका है। इसी प्रकार से आपको क्या करना है, सभी बंदों को एनालाइज करना है और अपनी एक लिस्ट बना लेनी है। एक दिन बैठना, एक ग्रुप को अच्छे से एनालाइज करना, करीब सौ बंदों की लिस्ट बना लेना। फिर आपको क्या करना है, रोज उन बंदों को अपना मैसेज करते रहना है, कभी ना कभी तो आपको कन्वर्जन मिल जाएगा। तो इस वाले तरीके को इस वाले तरीके को भी अगर आप फॉलो करते हैं तो इससे भी आपको अच्छा खासा बेनिफिट हो सकता है। मैंने इस तरीके को लगा लो एक महीना फॉलो किया था, मेरे को करीब इससे आए थे हंड्रेड कन्वर्जन आए थे। मेहनत तो लगी परंतु हंड्रेड कन्वर्जन भी मुझे आ गए थे। सो फ्रेंड्स, अब आता है method number three. Method number three में क्या करना है, आपको अपना खुद का ग्रुप या खुद का पेज क्रिएट करना है। जैसे कि मैंने यहाँ पर अपने दो ग्रुप्स क्रिएट कर रखे हैं। मैं इस वाले ग्रुप को ओपन करता हूं। इस ग्रुप के ऊपर मेरे करीब सिक्स एटी मेंबर्स है। क्या ये सिक्स एटी मेंबर्स मैंने इनवाइट से गैदर करें? नहीं गाइस, अगर मैं सिक्स एटी मेंबर्स को इनवाइट से गैदर करता तो मुझे कम से कम लगा लो दो तीन साल लग जाते, फिर भी सिक्स एटी मेंबर्स इकट्ठे नहीं होते। क्यों नहीं होते? क्योंकि जो बंदे हैं वो आजकल इनवाइट के ऊपर नहीं होते। इनवाइट मैं खुद ट्राई कर चुका हूं, इनवाइट करते तो कोई बंदा जल्दी से ज्वाइन नहीं करता है। तो यहाँ पर मैंने क्या स्ट्रेटेजी फॉलो करी जिससे कि मेरा ये ऑडियंस बेस बन गया। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर अपना कंटेंट को पब्लिश करता रहता हूँ, पर यहाँ पर मैं कभी भी एफर्ट मार्केटिंग नहीं करता हूँ। ये मेरा हेल्थ का निश है, यहाँ मैं कुछ अलग ही टाइप की मार्केटिंग करता हूँ। तो आप अगर इस ग्रुप को चेकआउट करेंगे तो यहाँ पर आपको बिल्कुल भी एफर्ट को कुछ भी काम नहीं मिलेगा, क्योंकि ये मेरा कुछ अलग ही टाइप का काम है इसके अंदर। ठीक है, तो मैंने यहाँ पर क्या स्ट्रेटेजी अपनाई, वह स्ट्रेटेजी मैं आपको बता देता हूँ। तो मैंने यहाँ पर क्या करा, रेगुलर अपने कंटेंट को पब्लिश करता रहा। रेगुलर कंटेंट पब्लिश करने के साथ मैंने एक दिमाग को लगा लिया। मैंने क्या करा, वापस ग्रुप के ऊपर जाते हैं और यहाँ पर मैंने क्या करा, अन्य ग्रुप भी ज्वाइन करे अपनी नीश के रिलेटेड। मेरा ये वाला नीश किसका है, नेचुरल हेल्थ टिप्स। इसके अंदर मैं क्या करता हूँ, हेल्थ से रिलेटेड टिप्स देता रहता हूँ। तो मैंने यहाँ पर क्या करा, बेसिकली यहाँ पर अपने तीन ग्रुप ज्वाइन कर लिए हेल्थ से रिलेटेड। अब इन सबके मेंबर्स कितने हैं, काफी अच्छे मेंबर्स है, किसी के 1 लाख है, किसी के अंदर 2 लाख है, किसी के अंदर 3 लाख। अब मैं क्या करता हूँ, जब भी इस ग्रुप के अंदर अपना कोई पोस्ट क्रिएट करता हूँ, जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, ये मैंने लेटेस्ट में पोस्ट क्रिएट किया था एक, तो जब भी मैं इस ग्रुप के अंदर पोस्ट क्रिएट करता हूँ, मैं क्या करता हूँ, इन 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 पोस्ट को मैं क्या कर देता हूँ, इन ग्रुप्स के अंदर शेयर कर देता हूं। जैसे कि ये वाला पोस्ट क्रिएट किया था मैंने, तो इन तीनों ग्रुप्स के अंदर मैं उसको क्या कर देता हूं, शेयर कर देता हूं। इन ग्रुप में शेयर करने का बेनिफिट क्या होता है, जैसे मैं इन ग्रुप के अंदर इन पोस्ट को शेयर करता हूं तो उस दौरान क्या होती है, जो यहाँ की ऑडियंस होती है, देखो एक बात तो है Facebook के ऊपर, अगर आप Facebook के ऊपर लिंक को प्रमोट करते हो या फिर आप पोस्ट करते हो तो आपकी रीच ज्यादा नहीं होती आज के समय में। पहले Facebook के ऊपर रीच ज्यादा होती थी, परंतु अब रीच ज्यादा नहीं होती है। अगर आप अब भी पोस्ट करते हो ना, तो जैसे कि मैं आपको यहाँ पर एग्जाम्पल दिखाता हूँ, तो इस वाले पोस्ट के ऊपर मुझे ओनली 73 की रीच मिली है, जबकि मैंने इसको तीन ग्रुप के अंदर शेयर किया है, इसके अंदर 1 लाख, 2 लाख और 5 लाख मेंबर्स हैं। फिर भी मुझे कितना रीच मिला है यहाँ पर, 73। क्यों मिला है? क्योंकि Facebook के ऊपर रीच नहीं होती है। तो इस केस में आपको क्या करना है, बहुत सारे ग्रुप्स को ज्वाइन करना है और वहां पर अपनी पोस्ट को करते रहना है। जितने भी बंदे, 70 बंदे, 80 बंदे, 90 बंदे, 100 बंदे, उनके पास आपकी पोस्ट जाएगी और उनको आपकी पोस्ट पसंद आएगी। तो उस केस में क्या होगा, उस केस में आप जैसे मान लो मैंने इस ग्रुप से इसको पोस्ट किया ना, तो इस ग्रुप का जो आइकन होगा, जैसे इस ग्रुप का आइकन क्या है, नेचुरल हेल्थ टिप्स, उनको दिखाई देगा। तो वो बंदे क्या करेंगे, इस आइकन के ऊपर क्लिक करेंगे और इस ग्रुप के ऊपर आ जाएंगे। जैसे ही बंदे इस ग्रुप के ऊपर आएंगे तो अगर उनको मेरा ग्रुप अच्छा लगा, उन्हें मेरा ग्रुप नीश ओरिएंटेड लगा, तो वो क्या करेंगे, मेरे ग्रुप को ज्वाइन कर लेंगे। तो इसी तरीके से मैंने क्या करा था, यहाँ पर अपने पूरे 680 मेंबर्स को ज्वाइन करवाया है बिल्कुल नेचुरल तरीके से। आप भी इसको फॉलो कर लेना और अपने जहां पर ग्रुप है उसको थोड़ा सा बढ़ा लेना और अच्छे से मेहनत करोगे तो यहाँ पर 1000 2000 मेंबर इकट्ठे हो जाएंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, अपने जितने भी ऑफर्स हैं आप अपने ग्रुप के ऊपर प्रमोट कर सकते हैं। जितने भी आप अपने ऑफर अपने ग्रुप के ऊपर प्रमोट करेंगे तो आपको यहाँ से अच्छे खासे कन्वर्जन होंगे और आपकी यहाँ से आपकी सेल होनी स्टार्ट हो जाएगी। सो फ्रेंड्स, ये थी मेरी 3 स्ट्रेटजीज जिसको मैं बहुत ही लंबे समय से यूज कर रहा हूं और इसका मुझे अच्छा खासा बेनिफिट भी मिल रहा है। अगर आप इसका भी यूज करते हैं, चाहे आप इसका एफिलिएट मार्केटिंग में यूज करें, चाहे CPA marketing में यूज करें, कहीं पर भी इसका अगर आप यूज करते हैं तो इससे आपको बेनिफिट होता है। तो मैं स्ट्रेटजी को बहुत लंबे समय से 3 या 4 साल से यूज कर रहा हूं और इससे मुझे अभी भी बेनिफिट होता है। तो मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ ये वाली स्ट्रेटजी शेयर की जाए। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज चैनल को शेयर और सब्सक्राइब करें, बस को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद। जय भारत, जय हिंद।